तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे human health and disease के कुछ इंपॉर्टेंट से एमसीक्यूज के बारे में, ठीक है। तो ये लेक्चर बोरिंग नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इसको बहुत अच्छे से मैं समझाऊंगा। तो वीडियो को क्लिक किया है तो वीडियो को पूरा देखना, और हाँ, पूरी ज़िंदगी में तुम कभी human health and disease से आने वाले क्वेश्चंस को कभी भुला नहीं पाओगे। ये सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है यदि आप बायोलॉजी पढ़ते हैं तो। तो चलिए बिना देर किए हुए human health and disease के एमसीक्यूज बहुत ढेर सारे सवाल्स को स्टार्ट करते हैं। तो हेलो गाइज, मेरा नाम है अमन और आज आप लोग देख तो हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे human health and disease, मतलब कि क्लास 12th है, क्लास 10th है, क्लास 11th है, ठीक है। वहाँ पे आता है मानव स्वास्थ्य एवं रोग के कुछ इंपॉर्टेंट से एमसीक्यूज आते हैं, ठीक है। तो ये डेडिकेटेड, मतलब ये वीडियो क्लास 12th वालों के लिए पर्सनली नहीं है, इसको सभी लोग देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आज human health and disease से कुछ ऐसे एमसीक्यूज बताऊंगा जो शायद आपके बहुत काम आए, और यदि कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो उसमें तो ये बहुत ज़्यादा काम आने वाले ही हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि सबसे पहले हम थोड़ा सा समझ लेते हैं human health and disease के बारे में कि ये हेल्थ क्या है और डिजीज़ क्या है। सपोज दैट आप समझिए कि आप किसी व्यक्ति को देखते हैं तो क्या रहता है, वो हेल्दी रहता है, जिम जाता है, अपने शरीर को बहुत ज़्यादा फिट बनाता है, ठीक है, और बॉडी से वो हेल्दी रहता है। तो इसका मतलब क्या, अगर किसी ने बोल दिया कि वो हेल्दी है तो आप मान लेंगे हेल्दी है? ऐसे नहीं होता है। हेल्दी का मतलब ये होता है कि आप शरीर के साथ साथ आप मानसिक रूप से भी और सामाजिक रूप से भी आपको स्वस्थ होना ज़रूरी है। और जब आप मानसिक रूप से भाई स्वस्थ हैं, है ना, सामाजिक रूप से स्वस्थ है, सभी चार लोगों के पास जाकर बैठते हैं, उनसे बात करते हैं, है ना, और किसी भी लोगों के बारे में ज़्यादा बुरा नहीं सोचते, ज़्यादा टेंशन नहीं लेते, इसका मतलब आप हेल्दी हैं, ठीक है। और इसके हेल्दी का मतलब ये नहीं कि अगर आप जिम जाके डोले सोले बना लिया तो मतलब हेल्दी, ऐसे कुछ नहीं होता चाचा, ठीक है। आगे देखिए, अब डिजीज़, डिजीज़ का मतलब होता है रोग, ठीक है। रोग का क्या मतलब होता है? Disease का मतलब रोग, पेशेंट का मतलब रोगी, है ना। तो भाई डिजीज़ का मतलब ये होता है कि जैसे कोई ऑर्गन है हमारा, कोई ऑर्गन है वो सही से काम नहीं कर रहा है, तब हम उसको बोलेंगे उसको Disease हो गया, ठीक है। तो Disease कई प्रकार की होती है, एक होती है कम्युनिकेबल Disease, एक होती है non communicable disease. Communicable disease ऐसी Disease होती है जो आसानी से ट्रांसमिट हो जाती है, और नॉन कम्युनिकेबल आसानी से ट्रांसमिट नहीं होती है। आसानी से ट्रांसमिट होने वाली Disease जैसे आप लोग जानते हैं, खांसी हो गई, जुकाम हो गया, है ना, ऐसी सब चीज़ें हो गई। और जो आसानी से नहीं ट्रांसमिट, ट्रांसमिट होती जैसे कि नॉन कम्युनिकेबल Disease, वो आती है कैंसर वगैरह, ठीक है, कैंसर हो गया और कुछ बीमारियाँ हो गई। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने पहले एमसीक्यू से, ठीक है। तो हम लोग एमसीक्यू के बारे में बात करेंगे, और एक बात याद रखना कि कॉपी पेन लेके बैठना, ठीक है। इनको सब लोग को, इनको सबको नोट करते रहना। देखो सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है चिकनगुनिया विषाणु का वाहक है। ये फ़ोन रोटेट क्यों नहीं हो रहा? चिकनगुनिया विषाणु का वाहक है, चिकनगुनिया, जो चिकनगुनिया होता है किसका वाहक है आप लोग बताइए। इसमें देखिए कई ऑप्शन भी दिए हुए हैं, क्यूलेक्स मच्छर, एडीज मच्छर, एनाफिलीज मच्छर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन क्या है चलिए मैं बताता हूं। इसका सही आंसर है एडीज मच्छर, ठीक है, एडीज मच्छर। देखिए जब किसी को चिकनगुनिया होता है ना तो उसके लिए एडीज मच्छर उत्तरदायी तो होता है, ठीक है, तो इसका सही आंसर ये है। आगे देखते हैं, आगे के विषाणु संक्रमण से रक्षा के लिए शरीर में निम्न में से किस प्रकार की विशेष प्रोटीन का उत्पन्न होता है। जब आप समझिए कि हमारे बॉडी में जब विषाणु आ जाता है, जैसे ये है आप और ये है वायरस, अब ये आपके बॉडी में जब इंटर करेगा तो आपकी बॉडी क्या रिएक्शन देगी। अब सपोज that जैसे कि आप घर में हैं, आपके घर में चोर घुस आया, वो चोरी करने लगा, तो आपका क्या रिएक्शन होगा? आपका रिएक्शन ये होगा, बढ़िया बैठ के कुर्सी में देखेंगे चश्मा लगा के, हाँ हाँ भाई चोर उठा लीजिए सारा सामान, ऐसे देखेंगे कि चोर को बैठा के खाना खिलाएंगे नहीं ना, उसको क्या करेंगे, उसको मारेंगे, डंडा से मार के भगा देंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है, इंटरफेरॉन्स। देखिए हमारे बॉडी में इंटरफेरॉन्स पाई जाती हैं, इंटरफेरॉन्स। जब हमारे बॉडी में कोई वायरस प्रवेश करता है तो उसके लिए इंटरफेरॉन्स प्रोटीन बनाने लगता है और इस वायरस को मारने का प्रयास करता है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित रोग है। जीवाणु जनित रोग का मतलब क्या, ऐसा रोग जो बैक्टीरिया के द्वारा होता हो। कौन सा है? तो पहला है पोलियो, पोलियो होता है नहीं, पोलियो वायरस से होता है। फिर पायरिया, पायरिया भी वायरस से होता है। और अतिसार, अतिसार जिसको बोलते हैं एंट अमीबा झिलझिल वैलिस से होता है ये अतिसार, ठीक है। अमीबी पेशी, अमी, अमीबी पेचिस भी बोलते हैं इसे, ठीक है। जो अतिसार है बच्चों वो जीवाणु जनित रोग है। कौन सा रोग है? जीवाणु जनित रोग है, ठीक है। इसको आप लोग लिख लीजिएगा। आगे देखें, आगे है कि मादा रोग का वाहक है, वो मलेरिया रोग का वाहक है। जो मलेरिया है, अब आपने यहाँ पे देखा कि चिकनगुनिया, देखिए मोर कितना अच्छा बोल रहा है, है ना। प्रकृति हमारी प्रकृति यार, प्रकृति से मैं कसम से कहता हूँ, प्रकृति से मैं बहुत प्यार करता हूँ वास्तव में, है ना। आई लव विथ हिम। इसी चक्कर में मेरी गर्लफ्रेंड से सही से बात नहीं हो पाती और वो मुझसे हरदम नाराज़ रहती है कि मेरे पास वक्त नहीं है। देखो उसके लिए एक शायरी सुनाता हूँ यहीं पे, है ना। देखो अभी मैं देख रहा था, देखिए कि वक्त निकलने के बाद कदर की जाए, जैसे ये शायरी मेरे ऊपर फिट होती है कि वक्त निकलने के बाद बाद कदर की जाए तो वो कदर नहीं अफसोस कहलाता है। खैर अभी तो मेरा ऐसा कुछ हुआ नहीं है, है ना। वो समझदार है, समझती है, इस वजह से ज़्यादा कुछ पंगे नहीं खड़े हुए हैं। और जिस दिन नहीं समझेगी उस दिन तो खैर थोड़ा सा दिक्कत आएंगी मुझे। चलिए ठीक है, देखते हैं हम लोग। वैसे आप लोगों को तो पढ़ना है। देखिए जो मलेरिया रोग है, जो मलेरिया है वो किसके कारण से होता है? ऑप्शन आप लोगों ने देख लिया होगा, क्यूलेक्स मच्छर, एनाफिलीज, एडीज और इसमें से सभी प्रकार के मच्छर। तो मलेरिया सभी प्रकार के मच्छर से तो होता नहीं, मलेरिया होता है एनाफिलीज मच्छर से। कौन से?
एनाफिलीज मच्छर। आपने देखा चिकनगुनिया एडीज से, मलेरिया एनाफिलीज से। अब देखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनियंत्रित ऊतक वृद्धि का रोग है। अनियंत्रित ऊतक, जैसे सपोज that आपका ये हाथ है, हाथ में आपको देखा है कि बस इतना ही होना चाहिए, इसके बाद अगर ये बढ़ने लगता है, अनियंत्रित बढ़ने लगता है, ठीक है, मतलब बढ़ने का आपा खो देता है, अपने आप से बढ़ने लगता है, कहीं फूलने लगा या कुछ होने लगा, मतलब अनियंत्रित होने लगा, और ये अनियंत्रित होता है कैंसर। अगर आपके बॉडी में एक्स्ट्रा मांस कहीं पे जमने लगा किसी एक जगह पर, पर्टिकुलर एक जगह पर, तो क्या होगा, उसको हम बोलेंगे कैंसर। तो इसका सही आंसर क्या है, कैंसर। नंबर कौन सा है, नंबर गा, आप लोग देख लो, ठीक है। देखिए आगे है, आगे फाइलेरिया का संचरण किससे होता है। अब देखिए मलेरिया हो गया एनाफिलीज से, अब फाइलेरिया किससे होता है, इसके ऑप्शन है जितने पढ़िए। फाइलेरिया का ऑप्शन है पहला विषाणुओं से होता है, जीवाणु से होता है, क्यूलेक्स मच्छर से होता है, एनाफिलीज से मच्छर से होता है। तो भैया हमें पता है कि एनाफिलीज मच्छर से क्या होता है, मलेरिया होता है। एडीज मच्छर से क्या होता है, चिकनगुनिया होता है। तो इसमें बचा कौन सा ऑप्शन, बचा है क्यूलेक्स मच्छर। क्यूलेक्स मच्छर से होता है फाइलेरिया। क्या होता है, क्यूलेक्स मच्छर से होता है फाइलेरिया। अब देखिए, अब इसमें से है निम्न में से कौन सा रोग विषाणु के द्वारा उत्पन्न होता है, मतलब ऐसे रोग का नाम बताइए जो कि विषाणु के द्वारा उत्पन्न नहीं होता है। नहीं, ये वर्ड बहुत खतरनाक रहता है भाई, छोटा सा लिखा रहता है, समझ नहीं आता, ठीक है। कौन सा रोग जो विषाणु के द्वारा उत्पन्न नहीं होता है, पोलियो, चेचक, एड्स और टीबी। अब इनमें से ऑप्शन छांट के आपको बताने कि कौन सा भाई बैक्टीरिया के द्वारा नहीं, वो वायरस के द्वारा नहीं होता है। तो इसका सही ऑप्शन है टीबी। ट्यूबरकुलोसिस एक ऐसा रोग है जो कि बैक्टीरिया से होता है। इस बैक्टीरिया का नाम होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। क्या होता है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। अब देखो यहाँ पे मुझे पता नहीं है भैया मैं कितने क्वेश्चन आप लोगों को करवा दूं, ठीक है, तो वीडियो में बने रहिएगा। इसके बाद देखिए आप लोग, देखिए जो एड्स होता है, एड्स का फुल फॉर्म बता दूं, एड्स का होता है acquired immuno, acquired immuno deficiency, acquired immuno deficiency syndrome होता है एड्स का फुल फॉर्म, ठीक है। इसके बाद देखते हैं टीबी के टीके का नाम है, जो टीबी का जो टीका आता है, ट्यूबरकुलोसिस का एक टीका आता है कि आप उसे लगवा लीजिए तो आपको टीबी नहीं होगी, ठीक है। तो टीबी के टीके का नाम होता है बीसीजी। क्या होता है, इसके टीके का नाम होता है बीसीजी। अब ये जो सीजी है ना, ये दोनों वैज्ञानिक का नाम है और बी का नाम होता है बैसिलस। क्या होता है, बैसिलस। और सी और जी ये दोनों एक वैज्ञानिक के नाम है। आगे देखते हैं, आगे है कि डेंगू का बुखार मतलब कि एडीज एजेप्टाई वाहक है। जो एडीज एजेप्टाई होता है, कौन सा एडीज, आप लोग देख ही रहे हैं भैया, एडीज एडेप्टाई, एडीज एडेप्टाई से कौन सा रोग फैलता है? तो एजी, एडीज एजिप्टाई से डेंगू रोग फैलता है। आप लोगों ने देखा होगा डेंगू है ना, इस समय बहुत ज़्यादा, अ, खतरे में चल रहा है यार। पता है ये मच्छर लोग बहुत खतरनाक होते हैं, ठीक है, कब कहाँ किसको अटैक कर दे पता नहीं। आगे देखते हैं, आगे चलें, चलिए बताते रहिए। अगला क्वेश्चन है कि पीत ज्वर का वाहक है, जो पीत ज्वर होता है उसका वाहक कौन सा है? पीत ज्वर क्या होता है भैया? जो पीला बुखार होता है, पीला बुखार को हम क्या बोलते हैं, जैसे पीलिया वगैरह है ना, पीत ज्वर, ठीक है। पीत ज्वर होता है एडीज के कारण। किसके कारण? एडीज के कारण। एडीज मतलब चिकनगुनिया, ठीक है। पीत ज्वर होता है एडीज के कारण। आगे देखिए, आगे देखते हैं मैलिग्नेंट ट्यूमर। ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, समझिएगा। मैलिग्नेंट ट्यूमर में कोशिकाएं गुणन करती हैं, तेजी से बढ़ती हैं। जो मैलिग्नेंट ट्यूमर दो प्रकार का होता है, एक होता है परमानेंट ट्यूमर, एक होता है मैलिग्नेंट। परमानेंट का मतलब एक ही जगह पर वो टिश्यू का वृद्धि करेगा, वो कहीं नहीं जाएगा, वो सिर्फ रोग एक ही जगह रहेगा। और मैलिग्नेंट ट्यूमर का मतलब होता है कि भाई वो कट कट के पूरे शरीर में पहुंच जाएगा, मतलब पूरे शरीर में कैंसर बना देगा। तो मैलिग्नेंट ट्यूमर कोशिकाएं गुणन करती हैं, तेजी से बढ़ती हैं। मैलिग्नेंट ट्यूमर की कोशिकाएं तेजी से बढ़ती हैं तथा शरीर के अन्य भागों तक पहुंचकर एक नया ट्यूमर बनाती हैं। रोग, रोग की जो यह अवस्था होती है कि भाई कट कट के, कट कट के शरीर के हर पार्ट तक पहुंच जाना, इस अवस्था को क्या बोलते हैं? इस अवस्था को बोलते हैं, आ, चार ऑप्शन है, मेटाजेनेसिस, मेटास्टेसिस, टेर, ये क्या है, टेराटोन, टेराटोनोजेनेसिस, इसके बाद माइटोसिस। तो इसको बोलते हैं मेटास्टेसिस। क्या बोलते हैं? मेटास्टेसिस, ठीक है। मेटास्टेसिस अवस्था होती है जिसके कारण से मैलिग्नेंट ट्यूमर टूट टूट के पूरे शरीर में पहुंच जाता है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निद्रा रोग किस जंतु के द्वारा होता है? निद्रा रोग यूग्लीना के द्वारा, प्लाज्मोडियम के द्वारा, ट्रैपेनोसोमा के द्वारा, अमीबा के द्वारा। जो निद्रा रोग होता है वो होता है ट्रैपेनोसोमा के द्वारा। किसके द्वारा? ट्रैपेनोसोमा के द्वारा। आगे देखें, आगे जो होता है एच आई वी। अब देखिए एच आई वी का फुल फॉर्म भी बता दूं। एच आई वी का होता है human immuno virus, human immuno virus. इसके लिए हम ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस भी लिख सकते हैं, ठीक है, वो भी गलत नहीं है। एच आई वी क्या करता है? एच आई वी के जो बैक्टीरिया हो, वो वायरस होता है, वो हमारे बॉडी में जब प्रवेश करता है तो इनमें से कोशिकाएं केवल बी कोशिकाओं को मारता है, केवल टी <coughs> सॉरी यार, केवल टी सहायक कोशिकाओं को मारता है, सभी टी कोशिकाओं को मारता है कि दोनों बी तथा टी कोशिकाओं को मारता है। तो यह एक बात याद रखना, ऑप्शन में देखना कि हेल्पर टी सेल कहाँ पे है। हेल्पर टी सेल, जो एच आई वी होता है ना, वो सदैव हेल्पर टी सेल पर अटैक करता है और हेल्पर टी सेल को मार देता है, जिसके कारण से शरीर का इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, इम्यून सिस्टम डाउन हो जाता है।
ठीक है, तो इसका सही आंसर है सभी टी कोशिकाएं। ठीक है, सभी टी कोशिकाएं मतलब ग नंबर। आगे देखते हैं, आगे है कि एल्कोहल निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करता है। जो भैया दारू होती है, जो ग्लास होती है ना शाम को जो चढ़ती है, वो किस अंग को प्रभावित करता है? आमाशय को प्रभावित करेगा, पेट में जाएगा तो, यकृत को करेगा, मुख गुहा को करेगा, इनमें से कोई नहीं। तो ये एक बात याद रखना, जो एल्कोहल होता है ना, देखो जो हमारे बॉडी में जितनी भी प्रकार की टॉक्सिसिटी होती है, जितना मतलब कि जहरीला पदार्थ होता है, उसको लीवर वो करता है, फिल्टर करता है। तो एल्कोहल कहाँ जाएगा? एल्कोहल जाएगा लीवर में। तो इसका सही आंसर क्या है? यकृत। यकृत को फी मतलब वो कर देता है और लीवर सिरोसिस या यकृत में रोग हो जाते हैं, फिर वो बंदा मर जाता है। बहुत भद्दी मौत होती है अल्कोहल पी अल्कोहल का सेवन करने वालों की। ठीक है, देखिए अब है अफीम से जो प्राप्त मार्फिन हो, मार्फिन होता है। अफीम मतलब एक निश्चेतक पदार्थ है। ठीक है, अफीम से प्राप्त मार्फिन को हम क्या बोलते हैं? तो अफीम से जो प्राप्त होती है मार्फिन, उसको हम एल्कोहल नहीं बोलते हैं, ईथर नहीं बोलते हैं, वाष्पशील पदार्थ नहीं बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं एल्केलाइड। एल्केलाइड जो अफीम से हमको मार्फिन प्राप्त होती है, देखिए अफीम मतलब एक खाने का वही पदार्थ है, ठीक है, तुम लोग भी खाया करो। जो अफीम है, अफीम से जो प्राप्त मार्फिन है, उसको उसे उससे उसे जो प्राप्त होता है उसको हम बोलते हैं एल्केलाइड। ठीक है, क्योंकि जो एल्कोहल है वो तो आप लोग जानते हैं भाई, एल्कोहल तो घर में भी बन जाता है <laughs> है ना, लेकिन बनाना बनाना मत तुम लोग। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंटी सीरम क्या होता है। एंटी सीरम, अब सपोज दैट जैसे किसी की बॉडी में कोई एंटीबॉडी है, एंटी सीरम का काम होता है कि दुश्मनों को मारना, मतलब कि एंटीजेंस को मारना। ठीक है, एंटीजेंस पैथोजेंस को मारने का काम होता है एंटी सीरम का। अब एंटी सीरम में होता है, एंटी सीरम में क्या होता है, हमारे बॉडी में जब एंटीजन घुसता है तो कौन मारता है उसको? उसको मारता है एंटीबॉडी। ठीक है, एंटीबॉडी। तो देखिए जो एंटी सीरम होता है, एंटी सीरम में एंटीबॉडी होता है। एंटीबॉडी का काम होता है लड़ाई करना। क्या होता है? लड़ाई करना। हमेशा ये लड़ाई में रहता है, हमेशा। तभी तो, तभी तो हमारा जो शरीर है वो बहुत ज़्यादा क्यूरेबल है, है ना, सभी रोगों से क्योर कर जाता है। नहीं तो पता है बहुत ढेर सारी बीमारियां हो जाएं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है कि पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? जो हमारा पेनिसिलिन है, पेनिसिलिन, अब सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं जो पेनिसिलिन है ना वो किससे प्राप्त होता है। जो पेनिसिलिन है वो पेनिसिलियम नोटेटम से प्राप्त होता है। किससे? पेनिसिलियम नोटेटम। इसको लिखो, ये इंपॉर्टेंट है। लिखो क्या यार, इतना तुम याद ही कर सकते हो। ठीक है, पेनिसिलिन पेनिसिलियम नोटेटम से प्राप्त होता है और सबसे पहले फर्स्ट एंटीबायोटिक की खोज हुई थी जिसका नाम है पेनिसिलिन। और पेनिसिलिन की खोज किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। तो इसका सही आंसर क्या है? एलेक्जेंडर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ठीक है। तो पेनिसिलिन की खोज किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। अब देखिए, अब इसमें है कि निम्न में से किस रोग की पुष्टि विडाल टेस्ट से की जाती है। आप लोगों ने देखता हो भाई विडाल टेस्ट, आप लोग देखते हो कि जब डॉक्टर के पास अभी आप कभी दिखाने गए हो तो डॉक्टर आराम से लिख लेता है विडाल टेस्ट, ठीक है, Widal test, W I D A L, Widal test लिख देता है, एम पी विडाल करा के आओ जाओ। तो भाई आप लोग सोचते हो कि यार ये विडाल क्या है, ठीक है। आप लोग जाते हैं लैब में, वहाँ पे पैसे से दे के करा के आ जाते हैं, डॉक्टर को दिखा देते हैं, खुद नहीं पता रहता। विडाल टेस्ट होता है मतलब कि टाइफाइड का टेस्ट। जब किसी को टाइफाइड होता है तो क्या होता है, विडाल का टेस्ट किया जाता है। तो इसका सही आंसर है टाइफाइड। अब देखो टाइफाइड का जो बैक्टीरिया है वो होता है साल्मो, साल्मोनेला टाइफी। किससे? Salmonella typhi. पता है देखो बारिश का मौसम चल रहा है और गजब का वातावरण है ना। तुम्हें मैं अपनी एक खास आदत बताऊं कि जब बारिश होती ना तो मैं अक्सर नहाता हूँ, लेकिन अभी तो इतनी अच्छी बारिश हुई नहीं नहाने वाली, ठीक है, फिर नहाएंगे जब बारिश होगी। देखिए जो एमपी विडाल टेस्ट होता है ना, उसके लिए टाइफाइड, टाइफाइड का टेस्ट होता है, टाइफाइड किया जाता है, ठीक है। और टाइफाइड किसके द्वारा होता है? साल्मोनेला टाइफी के द्वारा। अब देखिए क्वेश्चन है, अब क्वेश्चन तो मैं खैर बोर्ड पे नहीं आएंगे, अब स्क्रीन पे, अब ऐसे ही पढ़ के बता दे रहा हूँ, लिख देना। देखो एचआईवी का पूरा नाम क्या है, आपने अभी देखा, एचआईवी का पूरा नाम ह्यूमन इम्यूनो वायरस होता है। देखिए एक बात याद रखिए कि जो एचआईवी होता है, एचआईवी से कोई भी नहीं मरता है, एचआईवी से कोई नहीं मरता है। जब एचआईवी हो जाता है, एचआईवी होने के बाद आप लोगों ने देखा हेल्पर टी सेल, जो हेल्पर टी सेल होती है ना, इन पर जाके अटैक करता है, इनको मार देता है। तो हेल्पर टी सेल क्या करती है कि भाई जो बाहर से जो रोग आ रहे हैं, एचआईवी नहीं दूसरा रोग जो आ रहा है उससे वो रक्षा प्रदान नहीं कर पाता है। अब सपोज दैट थोड़ा सा बैक्टीरिया का प्रवेश अंदर हुआ, तुरंत बुखार आ गया, तुरंत जुकाम हो गई, तुरंत सर्दी हो गई, तुरंत पूरी बॉडी जकड़ गई, मर गए, ठीक है, ऐसे होता है, ठीक है। एचआईवी और एड्स से कोई भी नहीं मरता है, खुली खुलता बोल दो यार, एचआईवी से कोई नहीं मरता है। किससे मरता है? एचआईवी से होने वाली बीमारियों से मर जाता है। छोटी छोटी जो बीमारियां होती है, सर्दी जुकाम, उनसे वो मर जाता है। आगे है, आगे माल्ट का फुल फॉर्म। माल्ट क्या होता है? देखिए माल्ट का फुल फॉर्म होता है म्यूकोसा एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू, ठीक है। देखो इसे मिटा दूं, लिख दूं थोड़ा सा तुम लोगों को, तो एक काम करो लाइक करते, करते चलो वीडियो को, ठीक है। देखिए माल्ट का होता है, ये सब पूछने, पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। Mucosa, mucosa associated, associated lymphoid, mucosa associated lymphoid tissue, ये हुआ माल्ट का फुल फॉर्म। अब देखिए अब होता है डब्ल्यू एच ओ, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ का होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसके बाद देखिए, अब देखिए आता है कि एड्स, सब लोगों सबका फुल फॉर्म देख लीजिए आप। एड्स का होता है एक्वायर्ड, एड्स का शायद आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था मैंने, acquired immuno, acquired immuno deficiency syndrome, ठीक है। देखो मार्कर इशू कर रहा है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। एक होता है नैको, क्या होता है नैको। देखिए जो एड्स होता है, ठीक है, एड्स को लोगों तक बताने के लिए एक संस्था काम करती है, ठीक है, वर्ल्ड लेवल पर, और उसका नाम है नैको, मतलब कि national, national AIDS, national AIDS control organisation. देखिए ऑर्गेनाइजेशन की स्पेलिंग गलत है, ठीक है, जेड डी टी I N. देखिए नैको क्या होती है, नैको मतलब कि एक संस्था होती है जो एड्स के बारे में लोगों को अवेयर कराती है, ठीक है, मेनली मतलब मेनली गांव के लोगों को। अब आया कि H I V, H I V का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। ये हुआ आपका ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज, ठीक है। यहाँ से इतने ढेर सारे एमसीक्यू बनते हैं। और देखिए कुछ ऐसे रोग भी होते हैं जो जीवाणु जनित होते हैं, विषाणु जनित होते हैं, ठीक है, कवक से होते हैं। यदि आप लोग चाहते हैं कि उनका एक अलग वीडियो आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, उनके लिए भी एक वीडियो बनाया जाएगा। तो आज का वीडियो बस यहीं तक, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए, वीडियो को देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, ऑल द बेस्ट।